दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल में call screen theme colour call app को कैसे यूज़ कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं कि मोबाइल की कॉलर स्क्रीन, डायलर स्क्रीन पर हम जो है बहुत ही कमाल की थीम को कैसे सेट करें, तो आज के इस वीडियो को आप पूरा देखना। तो सबसे पहले गाइस आपको प्ले स्टोर में जाना और गाइस प्ले स्टोर में जाने के बाद call screen theme colour call application को सर्च करना है। दोस्तों आप देखते हो इस एप्लीकेशन की one lakh plus downloading complete है, थ्री पॉइंट सिक्स का स्टार है और यहाँ पर थ्री प्लस रेटेड है। अबाउट इस ऐप पर क्लिक करने के बाद दोस्तों इस ऐप के बारे में डिटेल्स में यहाँ पर आप पढ़ सकते हो। तो प्ले स्टोर से गाइस आपको इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद किस तरीके से आपको इस एप्लीकेशन को यूज़ करना है, आपको सिंपली अपने मोबाइल में इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे ही दोस्तों आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे, यहाँ पर कुछ ऐड शो करेगी, तो ऐड को कट करने के बाद ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। सो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे आप इसे ओपन करोगे आपको सिंपली ओके ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो आपको सिंपली जो है स्टार्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो आपको अलग अलग ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएगा। तो जैसे आप स्टार्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे इसके बाद यहाँ पर न्यू पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर गाइज आप देख सकते हो आपको जो है डायलर थीम का ऑप्शन मिल रहा है, नंबर लोकेटर, इसके बाद यहाँ पर कॉल फॉरवर्ड का ऑप्शन है, लोकेशन इन्फो का ऑप्शन है। इसके अलावा यहाँ पर नीचे की और आपको अलग अलग ऑप्शन आपको रिंगटोन वगैरह आपको जो है bank info, SIM card info, अलग अलग ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर गाइज आपको सिंपली डायलर थीम पर अगर आप जो है अगर आप जो है डायलर पेड पर अगर आप जो है लेटेस्ट न्यू थीम लगाना सेट करना चाहते हो तो यहाँ पर डायलर थीम वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इसके अलावा यहाँ पर आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं, उन फीचर्स को यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर जैसे आप डायलर थीम वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो भी क्रॉस का आइकन शो करा है इन सभी ऑप्शन को यहाँ पर आपको टिक करना है। यहाँ से ऑलवेज अलाउ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर इन क्रॉस वाले आइकन को यहाँ से अलाउ करने के बाद यहाँ से गाइज आपको जो है बैक आ जाना। होम स्क्रीन शॉर्टकट इस पर क्लिक करने के बाद इसको भी यहाँ से अलाउ कर देना है। इसके बाद यहाँ से आपको बैक आना है और यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको जो है इस तरीके से यहाँ पर कलर कॉल स्क्रीन का ऑप्शन शो करेगा, तो आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है और आपको सेट एज डिफ़ॉल्ट पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद गाइस आपको कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर परमिशन को यहाँ से अलाउ कर देना है। इसके बाद फिर से कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर फोटो फ़ोन डायलर का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पर गाइस आपको जो है इसके अलावा यहाँ पर colour call colour colour caller theme का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। तो फोटो फ़ोन डायलर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर गाइज़ आपको कुछ ऐड शो करेगी, तो ऊपर से गाइज़ आपको ऐड को स्किप कर लेना है। यहाँ पर आपको क्रॉस का आइकन शो हो जाएगा या फिर आपको स्किप का ऑप्शन मिल जाएगा जहाँ से आप ऐड को क्लोज कर सकते हो। और यहाँ पर आप देखते हो आपको जो है न्यू फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, जहाँ पर गाइज़ आप देखते हो आपको बटन स्टाइल का ऑप्शन मिल जाता है, डिफ़ॉल्ट बिजी है, डायल पेड है, चूज़ बैकग्राउंड है, क्रिएट शॉर्टकट है। यहाँ पर गाइज अगर आप बटन स्टाइल चेंज करना चाहते हो तो ये ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। अगर आप, अगर आप बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हो तो बीजी वाले ऑप्शन को चूज़ कर सकते हो। डायल पेड अगर आप चेंज करना चाहते हो तो डायल पेड भी चेंज कर सकते हो और चूज़ बैकग्राउंड पर क्लिक करने के बाद अपना बैकग्राउंड चूज़ कर सकते हो।
तो यहाँ पर गाइज़ आप जो है ऑप्शन यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। फिलहाल गाइज़ मैं यहाँ पर जो है डायलर पेड वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर कुछ ऐड शो करेगी तो ऐड को क्लोज कर लेना है। सो यहाँ पर गाइज़ आप देख सकते हो अभी जो है यहाँ पर शो कर रहा है, अभी जो है डायलर पेड हमारा जो है चेंज हो चुका है। यहाँ पर कुछ इस तरीके से यहाँ पर ये शो कर रहा है। यहाँ पर कीपैड है और यहाँ पर कॉन्टैक्ट का ऑप्शन यहाँ पर शो कर रहा है। तो इस तरीके से गाइज़ आप जो है यहाँ पर इस तरीके से अपने जो है मोबाइल का डायलर पेड वगैरह यहाँ पर आप चेंज कर सकते हो। और इस एप्लीकेशन में गाइज़ यहाँ पर ये सेटिंग्स ऑन करने के बाद आपके मोबाइल का जो है कॉलर थीम डायलर पेड वगैरह चेंज हो जाएगा। तो गाइज़ कैसा लगा ये वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।